गाइस, क्या एक अच्छा वर्कआउट रूटीन फॉलो करना एक हेल्दी डाइट प्लान के साथ, क्या ये दो ही फैक्टर है एक इंसान को हेल्दी और फिट बनाए रखते हैं? तो इसका आंसर है नहीं guys. There are so many other factors जो एक की रोल प्ले करते हैं आपको हेल्दियर और फिटर बनाए रखने में। तो आज के वीडियो में एक ऐसे ही फैक्टर के बारे में अपन बात करते हैं गाइस, जिसको बहुत सारे लोग इग्नोर करते हैं, बट जिसकी कमी आपको डे टू डे लाइफ में अनहेल्दी बना सकती है, आपको क्रॉनिक डिजीजेस की तरफ ले जा सकती है, आपके फिट बने रहने में एक बड़ी बाधा बन सकती है। तो and the factor is your quality of sleep guys. क्योंकि आज के ज़माने में, आज के बिजी लाइफस्टाइल में बहुत सारे लोग अपने स्लीप को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं अपने दूसरे कामों से, which is also a key factor to keep you healthier and fitter for a longer time. तो गाइस बने रहिए मेरे साथ एंड तक इस वीडियो में, क्योंकि इस वीडियो में मैं बताऊंगा कैसे आपकी अच्छी नींद आपकी मदद कर सकती है आपको हेल्दी रखने में, और कैसे आप अपने स्लीप को इम्प्रूव कर सकते हो, और वो कौन से हर्ब्स है जो मैं लेता हूँ बिफोर बेड जो मदद करते हैं मुझे quality sleep लेने में, and it will it can also help you. Hi guys, this is Sanjeev Kaliwala. I am the founder of the Natural Lifestyle Hub and on a mission to help at least 100,000 corporate employees to achieve their good health, to achieve their fitness, and to achieve their longevity by using all natural techniques. So without wasting the time, let's do the video. So if you are a person who is looking to put on some muscles, or if you are a person who is looking to put down some fat or lose some weight, or if you are a corporate employee or a common person who is looking to develop his overall health, आपकी quality of sleep हर किसी की मदद कर सकती है गाइस। इसमें सबसे पहले देखते हैं कैसे आपकी quality of sleep help करती है मसल्स बिल्ड करने में। तो हम में से ज़्यादातर लोग अभी भी ये सोचते हैं कि आपके मसल्स बिल्ड होते हैं जिम में जब आप वेट लिफ्टिंग करते हो या वर्कआउट करते हो, बट फैक्ट ये है गाइस, आपके मसल्स बिल्ड होते हैं जब आराम करते हो या आप नींद लेते हो। क्योंकि आप जब एक अच्छी नींद लेते हो, जब आपकी बॉडी में प्रोटीन सिंथेसिस होता है जो हेल्प करता है आपके मसल्स को रिपेयर करके उसको बिल्ड होने में। जिम में तो आप सिर्फ आपके मसल्स फाइबर में छोटे-छोटे टेयर्स करते रहते हो और अपनी बॉडी को कैटाबॉलिक स्टेट में लेके जाते हो, ना कि एनाबॉलिक। तो guys, only focusing on a good diet और workout will be not sufficient अगर आप अच्छे क्वालिटी वाले मसल्स डेवलप करना चाहते हो।
Second, how it helps in losing fat. तो रिजल्ट से ये पाया गया है गाइस, जो इंसान एक सफिशिएंट quality sleep लेता है उसमें क्रेविंग्स बहुत कम होते हैं और वो अपने खाने पे अच्छा कंट्रोल रख पाता है। और ये कैसे होता है गाइस? बिकॉज आपकी क्वालिटी वाली नींद आपके हार्मोन्स को रेगुलेट करती है, स्पेसिफिकली आपका जो ग्रेलिन एंड लेप्टिन हार्मोन होता है। ग्रेलिन हार्मोन वो होता है गाइस जो आपकी में आप में भूख बढ़ाता है और लेप्टिन हार्मोन आपको फुल फील करवाता है फॉर लॉन्गर टाइम। तो आपकी क्वालिटी वाली नींद इस हार्मोन्स को रेगुलेट करती है गाइस, जिससे आपको फुलर फील होता है फॉर लॉन्गर टाइम, जिससे आप कॉन्शियसली खाते हो, जो डायरेक्ट रिलेटेड है आपके फैट लॉस या वेट लॉस को। एंड थर्ड गाइस, आपकी क्वालिटी वाली नींद ना ही हेल्प करती है आपको फिजिकली fit रहने में, but it also helps to become strong internally and it will also helps to improve your mental health. इसमें सबसे पहले ये आपके इम्यून सिस्टम को स्ट्रांग बनाती है गाइस। इम्यून सिस्टम आपका वो सिस्टम होता है जो हेल्प करता है आपकी बॉडी को बीमारियों से लड़ने में। तो अगर आप सफिशिएंट quality sleep नहीं ले रहे हो तो आपका इम्यून सिस्टम कमज़ोर हो सकता है, आप छोटे-छोटे इन्फेक्शन से भी बीमार हो सकते हो गाइस। वहीं अगर आप क्वालिटी वाली स्लीप ले रहे हो तो ये आपको सिर्फ इन्फेक्शन से ही दूर नहीं रखेगा, it will also help you to keep away from chronic diseases like diabetes, heart heart diseases etcetera etcetera. और आपकी क्वालिटी वाली नींद आपकी मेंटल हेल्थ को भी इम्प्रूव करती है गाइस। ये कैसे होता है guys? As I said you, आपकी क्वालिटी नींद आपके हार्मोन्स को रेगुलेट करती है। स्पेसिफिकली आपका जो कॉर्टिसोल हार्मोन होता है, जो स्ट्रेस हार्मोन कहते हैं, ये थोड़ा ज़्यादा होता है गाइस कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज़ में due to their work stress और due to their lifestyle. So your quality sleep will help to regulate this hormone and it will help you to feel happier and live fitter and healthier for longer time. Now the last step, हम कैसे इंप्रूव कर सकते हैं अपनी क्वालिटी ऑफ स्लीप गाइस? तो इसके लिए मैंने छोटा सा प्रेजेंटेशन बनाया है। Let me share my screen. ये सब पॉइंट्स मैंने एक्सप्लेन कर दिए guys. Let me go directly how to improve your quality of sleep. तो इसमें सबसे पहले काम आप काम कर सकते हो आपके एम्बियंस पे, आपके रूम एम्बियंस पे गाइस। सो आपके रूम को एज डार्क एज पॉसिबल बना सकते हो, साउंड प्रूफ बना सकते हो। You can use curtains to cover the light, sunlight, क्योंकि ज़्यादातर कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज़ शिफ्ट्स में काम करते हैं और कभी-कभी नाइट शिफ्ट में काम करते हैं, so they have to sleep in the day time. So use the curtains to cover the sunlight and make the room darker and maintain the climate of the room, जिससे कि आपको अच्छी सी नींद जल्दी से जल्दी आ जाए। And second, you can stick to your schedule guys, means आपका जो अवेक और स्लीप साइकिल है एक शेड्यूल में फॉलो कर सकते हो आप। हाँ, थोड़ा आप जब रोटेशनल शिफ्ट में काम करते हो, I can agree it will be little bit difficult, but ये अगर आप स्लीप को प्रायोरिटी पे रखोगे तो you can manage your schedule and you can sleep on the same time and you can wake up on the same time. This will also going to help to improve your quality of sleep.
And third guys, using power naps. अगर आप नाइट में, अगर आप एक टाइम पे कंप्लीटली अपना स्लीप कंप्लीट नहीं कर पा रहे हो तो you can go for 30 to 60 minutes of power naps, जो हेल्प कर सकते हैं आपको रिफ्रेश होने में, जो हेल्प कर सकते हैं आपका फोकस और प्रोडक्टिविटी बढ़ाने में। And fourth point guys, keeping away from caffeine. तो कैफीन जैसे हम सब जानते हैं एक स्टिमुलेंट होता है गाइस। तो अगर आप नींद से पहले, आप सोने से पहले कैफीन ले लोगे तो obviously it will disturb your quality of the sleep. So try to keep yourself away from caffeine for at least 4 to 5 hours before your sleep. And fifth point guys, keeping your dinner as light as possible, क्योंकि जब आप हैवी खाना खा लेते हो और and if you try to sleep, आपका डाइजेस्टिव सिस्टम काम करते रहता है, जो एक बाधा डाल सकता है आपको एक क्वालिटी नींद लेने में। तो try to take light food and at least half an hour to 1 hour before your sleep, so that you can feel lighter and you can, uh, get the quality of sleep. और sixth point guys, adding herbs. अगर ये सब पॉइंट से आपको काम नहीं बन रहा तो you can add this, uh, Indian herbs which are natural and safe and which are having tons of benefits apart from just getting the quality of sleep. And what are the herbs I use guys? So I most of the time I use ashwagandha before my bed. Ashwagandha का फ़ायदा क्या होता है गाइस? अश्वगंधा आपके पूरे हार्मोन्स, दूसरे जो भी हार्मोन्स होते हैं उसको रिलैक्स करता है and it will feel your brain like relax, and उस रिलैक्सेशन से आपको नींद बहुत अच्छे से आ जाती है गाइस। एंड अगर आपको अश्वगंधा से भी काम नहीं बन रहा है तो you can add melatonin also. Melatonin भी एक हर्ब होता है गाइस जो हेल्प करता है आपकी क्वालिटी ऑफ स्लीप में। And, uh, seventh point guys, you can use short meditation before your bed. ये भी हेल्प करता है गाइस आपकी नींद की क्वालिटी बढ़ाने में, बिकॉज जब आप मेडिटेट करते हो आपकी माइंड, आपके माइंड को एक रिलैक्सेशन फील होता है, आपका ब्लड फ्लो, हार्मोन सब रेगुलेट हो जाते हैं, जो हेल्प करता है आपकी नींद की क्वालिटी बढ़ाने में और आपको हेल्दी रखने में। एंड यही तो the most important point guys जो मैंने ऑलरेडी बता दिया है, प्रायोरिटाइजिंग द स्लीप. क्योंकि हम में से ज़्यादातर लोग अपने स्लीप को कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं अपने दूसरे कामों से और बहुत लीस्ट प्रायोरिटी देते हैं अपने स्लीप को। But guys, as I said you, it is one of the important factor to keep you healthier, fitter for longer time. So always prioritize your sleep and try to take sufficient, uh, amount of sleep. हाँ, कितना नींद लेना है guys on a daily basis, तो इसके बारे में हर एक का अपना अपना परसेप्शन है गाइस। कोई कहता है 5 घंटे, कोई कहता है 6 घंटे, कोई कहता है 4 घंटे। But guys as per studies 7 to 9 hours is the ideal, uh, time इतना नींद लेना चाहिए हर किसी को। But is again up to you, It depends upon person to person. जैसे मैंने कहा है, कुछ लोग पाँच घंटे में कंफर्टेबल फील करते हैं, कुछ लोग दस घंटे में कंफर्टेबल फील करते हैं। Always try to take appropriate quality of sleep as per your requirement to see yourself healthier for longer time. So guys, this was a short video about your sleep, about the importance of your quality sleep. अगर आपको फिर भी कंफ्यूजन है इस टॉपिक में, there is a link in my description from which you can book a one-on-one free consultation call with me and you can clear your queries. तो गाइस, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करिए और शेयर करिए उस इंसान से जो अपनी स्लीप को लीस्ट प्रायोरिटी देता है और अपना फोकस पूरे दूसरे चीज़ों पे लगा के रखता है। And guys, please don't forget to subscribe to my channel and hit the bell icon for more informative videos like this in future. So guys, this is Sanjeev Kaliwala signing off. See you in the next video. Till that time, stay healthy, stay fit, stay natural. Bye.